पाठ दो भिक्षा पात्र प्रस्तुत पाठ में लेखक रवींद्रनाथ ठाकुर ने यह संदेश देने का प्रयास किया है कि द्रढ निश्य, सच्ची लगन, कठोर परिश्रम के बल पर मनुश्य किसी भी काम को करने में सफल हो जाता है वर्षा का आना भी हमारे लिए अत्यंत आवश्यक एवं लाभदायक है पिछले दो-तीन वर्षों से वर्षा पर्याप्त नहीं हुई थी और इस वर्ष तो एक-एक वर्षा के बूल के लिए सब तरस रहे थे धर्थी पर सूखा पड़ गया था भसल नहीं हुई थी हर्यारली और पेड़ पौधु में पीला पना गया था घास सूख रही थी पशुपक्षी प्यासे थे और उनके चहचाने की आवाजें भी कम आती थी नगर में अकाल पड़ा था जिसके पास थोड़ा बहुत अनाज बचा था उसने बुरे दिनों के लिए बचा कर रखा था प्रजा में त्रा ही त्रा ही मची हुई थी लोग परेशान थे भूखे मर रहे थे कोई रास्ता दिखाई नहीं देता था गौतम बुद्ध से लोगों की परेशानी देखी नहीं गई उन्होंने अपने शिश्यों को एकठा किया नगर के सभी धनी भक्त जनों की एक सभा बुलवाई विनम्र स्वर में गौतम बुद्ध ने प्रश्न किया प्रियजनों बोलो भोगी प्रजा को अन्य देने के लिए तुम में से कौन-कौन तयार है गौतम बुद्ध की बात सुनकर रतनाकर सेट का माथा लज्जा से जुक गया वो हाथ जोड़ कर बोला भगवन इतने बड़े नगर के हर प्राणी तक अनाज पहुचाना मेरे वश्की बात नहीं है तथागत ने अपनी द्रश्टी घुमाई उनकी नजर सिनापती जैसेन पर पड़ी जैसेन ने कहा तथागत प्राण देने से यदि भोगी जनता को अनाज मिल जाए तो मैं प्राण दे सकता हूँ लेकिन मेरे घर में इतना अनाज नहीं है कि पूरे नगर का पेट भर सकूँ तभी धनी धर्मपाल बोला भगवन मैं तो पहले ही भाग काम आ रहा हूँ वर्शा ना होने के कारण मेरे सारे खेत सुग गय है जो थोड़ा अनाज बचा है उससे अपने परिवार का भी आधा ही पेट भर पाता हूँ मुझे तो इस वर्श का कर देने की भी चिंता है सबी एक दूसरे का मुह ताक रहे थे तभी भीड में से अचानक एक युवती सामने आई वो थी भगवान तथागत के प्रिशिष अनाथ पिंडद की पेटी सुप्रिया वो अत्यंत दुखी लग रही थी आखों से बहते अश्रु पोच कर उसने बुद्ध देव के चरन चुए और मीठे स्वर में बोली भगवन ये तुच्छ सेविका आपकी आग्या का पालन करेगी अन्य की कमी के कारण जो लोग बेहाल हैं वे सब मुझे अपनी संतान लग रहे हैं नगर के हर आंगन में अनाज पहुँचाने का भार मैं लेती हूँ सभी आश्र ये चकित रहे गए भला एक इस्त्री इतने बड़े नगर के वासियों का पेट कैसे भरेगी कुछ तो मन ही मन हसने लगे कुछ क्रोधे तो उठे कुछ को सुप्रिया पागल लगी किसी ने कठोर आवाज में ताना कसा खुद को तो दाने दाने का अभाव है फिर इतना बड़ा काम अपने सिर कैसे ले रही है तेरे घर में क्या भंडार भरे पड़े है सुप्रिया सब के सामने सिर जुका कर बोली मेरे पास और कुछ नहीं केवल भिक्षा पात्र के रूप में ये कटोरा है मैं सबसे निर्धन हूँ इसलिए मुझे मांगने में कोई लज्जा नहीं हे प्रियजनू आपकी दया के बल पर ही भगवान बुद्ध की आज्या पूरी होगी मेरी शक्ती से नहीं मेरा भंडार तो आप सब के घरों में भरा पड़ा है आप दया करेंगे तो मेरा भिक्षा पात्र सदा भरा रहेगा मैं बार बार आपके द्वार पर आऊंगी आप जो कुछ भी देंगे वो भूंकों को खिलाऊंगी जब तक धर्ती मा के आप जैसे पुत्र है तब तक चिंता कैसी महत्मा बुद्ध ने मधुर मुस्कान के साथ आशिर वाद देकरों से उठाया और बोले तधास्तु तुमारा निश्य पूरा हो धनी सेठ लोगों ने अपने भंडार सुप्रिया के भिक्षा पात्र में उलीच दिये पात्र सदयो भरा रहने लगा सब लोगों का उद्धार हो गया किसी भी अकाल पीडित को भूखा नहीं रहना पड़ा उधर वर्षा ने भी संसार पर क्रपा करके धर्ती की प्यास बुझाई खेत फिर हरे भरे हो गए भंडार भरने लगे सब ने सुप्रिया को धन्यवाद दिया रबीन्द्रनाथ ठाकुर्ण